शायर की ताजा खबरे देखने के लिए इनवी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकान दबाना ना भुलें चाननगर की तीन गलियों को सील किये होए तिन हपतों से जादा का समय हो गया है स्तानिय प्रशासन की अंदेखी के चलते यहाँ अब तक न अनाज का वितरन किया गया और ना ही किसी के कोई सूध ली गई शायद इसी वज़ा से नाराज लोगों ने खोदी यहाँ के बेरिकेट्स खोल दिये है मालूम हो कि चांदनगर के सभी को ना पॉजिटिव मरीज अब निकेटिव होकर घर लोट चुके है सोमवार को गंटी बाबा परिसर के कंटनमेंट सोन के नागरी को ने स्तानिय प्रशासन के खिलाप मोर्चा खोलते हुए जम कर नारेबाजी और बिरोध प्रधर्शन किया उनका कहना था कि परिसर को कंटनमेंट सोन में तब्दिल किये हुए लगभग 19 दिन से ज्यादा का समय बीट गया फिर भी न यहाँ अनाज का वितरन हुआ और ना ही बैरिकेटिंग हटाई गए ऐसे में सिल्बन एरिया में रहते हुए आर्थिक समस्या का बोश सहते हुए वो उकता गए है इसके बाद तहसिल प्रशासन हरकत में आया और उनको अनाज के पैकेट्स वितरित किये गए इस तरह अब चान नगर के तीन गलियों में लगाई गई बैरिकेटिंग से और प् हुए कई लाके तहसिल कारिया लेद्वारा अनाज का वितरन किया गया जबकि चान नगर के इन तीन गलियों को स्रील किये हुए तीन हपतों से जादा का समय बीच चुका है इस संधर्प में पड़िसर के एक बज़र्ग में इस्तानिय प्रशासन को इन्बीसियन के माध्य हम से अपनी समस्याय पहुचाने की कोशिश की है मालुम हो कि चान नगर में तीन कथित कोरोना पॉजिटिव मरिजों ने कोरोना को माध देते हुए कामयाब तरीके से घर वापसी की है बीट 11 जुलाई को आमेना कुद्दुस एहमेद खान कोरोना एक्टिव से कोरोना निगेटिव होकर घर लोटी थी बही बुद्भार की दो पहर कुद्दुस एहमेद खान सर परजाना कुद्दुस खान कोरोना को हरा कर घर लोट चुके है इनके आगमन पर चांद नगर वासियों ने कुद्दुस खान सर का पुष्प गुच्छ दे कर स्वागत किया इस दोरान स्वागत करने वालों में कफार अब्दुस सत्तार, हाजी, वहिद खान, खालिक लाइनमेन, खालिद सर, इप्तिखार सर, तनवीर पटेल, तसलिम बेक, मतीन शेक, आदी ने कुद्दुस खान को मुबारक बात दे कर उनके आगमन पर खुशी काये जहार किया इन बीसेन न्यूस के लिए दुबेख खान के रिपोर्ट